आज हम लोग राजनीतिक से परेशान है। आज तक हमको न sharad yadav टिकट दिया, न lalu yadav टिकट दिया, न Nitish Kumar टिकट दिया। आज हम लोगों को आरक्षण को बर्बाद कर दिया Nitish Kumar ने। कंधे पर हाथ दे के काम करवा लेते थे, लेकिन टिकट के समय आते थे तो पैसे वाले को टिकट दे के अगले भविष्य के लिए पप्पू यादव चीफ मिनिस्टर तो बनबे करेगा।
नमस्कार, inkhabar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ जानिसार खान। इस वक्त हम madhepura लोकसभा क्षेत्र का भ्रमण कर रहे हैं और इस वक्त हम पहुंचे हैं बीपी मंडल के गांव में। मंडल अध्यक्ष बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री उनके गांव में पहुंचे हैं, मुरहो में। मुरहो उनका ये गांव है, लेकिन इनके गांव में हम पहुंचे तो एक चीज़ और हमें मालूम चला कि Kiray Mushahar जो थे Bhagalpur से पहले सांसद बने थे, उनका भी यही गांव है। और ये पीछे जो आप ये घर देख रहे हैं, उनके पोते इस घर में रहते हैं, उनका ही ये गांव है, पैतृक घर है समझिए कि कह लीजिए आप। और ये पूरा गांव है, यहाँ पर यादव बहुल क्षेत्र है। यहाँ पर मुसहर आबादी दूसरे नंबर पर है, लगभग 400 घर यहाँ पर मुसहर आबादी की है। लगभग 1500 से 2000 वोटर यहाँ पर मुसहर समाज के हैं। और इस तरफ देखिए आप, ये जो मचान कह लीजिए आप इसको, ये मचान भी उन्हीं के घर के बाहर है। इन्हें जो आप देख रहे हैं ये हैं Kiray Mushahar के पोते उमेश ऋषिदेव। इनसे बातचीत करेंगे और समझेंगे कि क्या है घर की कंडीशन, क्या है, क्या सोचते हैं आज की राजनीति को कैसे ये देख रहे हैं। पहले सांसद रहे हैं Bhagalpur रीजन से, उनके पोते हैं। क्या चल रहा है इस वक्त चुनावी माहौल आपके गांव में?
देखिए, ये तो समाजवाद की धरती है।
हम्म।
आज उस समाजवाद की धरती पर जब उन्नीस सौ बावन में मेरे दादाजी सांसद बने, तो उस समय जब मेरे दादाजी जीत के आए तो एक दो महीना के बाद या तीन चार महीना के बाद मेरे दादाजी घर बनाए और समाज के साथ बैठे और समाज के साथ आचार विचार व्यवहार से बात करना शुरू किया।
हम्म। हम्म।
उस रेशियो से मेरे दादाजी जब पार्लियामेंट में दादाजी का बैठक हुआ, भाषण हुआ, तो उसमें लोहिया जी ने दादाजी को पूछा कि किराय जी, आपके गांव में क्या चाहिए और क्या आप लेने के लिए चाहते हैं? तो मेरे दादाजी ने कहा कि सर, हमको कुछ नहीं चाहिए, हमको दो चीज़ चाहिए, आने जाने के लिए रास्ता पेरा चाहिए और पानी पीने के लिए हमको कल कुआं चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके सिवा सिवा जो है इसके बाद तो फिर देखा जाएगा। उस रेशियो से मेरे दादाजी का आज then है, जो आज मेरे दादाजी उस समय भी कुछ ज़मीन लिया तो ज़मीन लिया तो उस समय हम लोगों को खाने पीने के लिए नहीं मिल रहा था। आज वही ज़मीन बेच के दादाजी को हम लोग, मेरे पिताजी ने चुनाव लड़वाए, हर चीज़ करवाए। तो दा, दादाजी जब जीत के आए तो फिर समाज आया तो पैंतीस एकड़ ज़मीन दादाजी लिए उस समय।
हम्म।
तो पैंतीस एकड़ ज़मीन लिए तो अपने परिवार के लिए भरण पोषण के लिए किया, लेकिन उस समय भी हम लोगों को खाने के लिए नहीं मिल रहा था, तो ज़मीनें किसी तरह बेच बिकन के हम लोगों को गुजर बसर किया। आज हम लोग राजनीतिक से परेशान है कि हम सोचे कि दादाजी के कम से कम हम ख़ानदान को आगे बढ़ाएंगे। आज भी हम लोग अपने दल के साथ जो हम लोग अपने मदद करते हैं, आज तक हमको ना sharad yadav टिकट दिया, ना lalu yadav टिकट दिया, ना Nitish Kumar टिकट दिया।
अच्छा, थोड़ा देर हम आपको रोकेंगे।
है ना।
बता दें आपको कि दो भाई हैं आप।
हाँ,
बड़े भाई क्या करते हैं?
बड़े भाई पहले सर्विस में थे।
हाँ।
जिस समय lalu yadav चीफ मिनिस्टर बने बिहार राज्य बिजली निगम को, उस समय lalu yadav उसको ने बर्बाद कर दिया। वैसे बड़े भाई साहब सबका भी केस चल रहा है, उस केस का भी कोई अभी ठिकाना नहीं है कोर्ट में। अभी बड़े भाई साहब वैसे बेरोजगार बैठे हुए हैं।
और आप राजनीतिक तौर पर सक्रिय हैं यहाँ?
हम हम राजनीतिक तौर पर सक्रिय हैं, अपना खेती गृहस्थी करते हैं, उसी से हम लोग अपना गुजर बसर करते हैं।
किसी पार्टी से जुड़े हुए हैं आप?
अभी हम पप्पू यादव के साथ है, जो हम लोग जाप से जुड़े हुए थे, है ना, तो अभी हम लोग पप्पू यादव के साथ हैं, है ना।
हम्म। हाँ, तो
आप मेरे दादाजी जो पहले किया है, आज वे मंत्री सब, संतरी सब, विधायक सब सपनाएंगे। जिस समय दादाजी चुनाव जीते थे उस समय भी दादाजी जो है हमारे गांववासी मुरहो से पश्चिम नारी है, वो सब लोग आए कि एम पी साहब अहाँके जमीन ही पड़ै छै, देन हमरा आरके सड़क जाय लए देबै तऽ ठीक रहतै। तऽ दादाजी बोललै जे नहि ठीक छै, तोरे टिकटसँ ने हमे दिल्ली गेलियै, तोरे वोटसँ ने हम दिल्ली गेलियै, तोरा आरके सीधा हमरा जमीन दे सड़क बना दहक। और सड़क बना देलकै सर, ओ जबकि हनुमान नगर मुसहरी ददे के बसायल छियै। आइ ओहि दिन जे छै जे कए परसेंट आइ मंत्री संतरी अपना जमीन दिन सड़क देलकैए, आइ किराये मुसहरके देन छियै जे कल कुआँ सड़क पेड़ा आइ ओकर देन छियै जे आरक्षणके तहत आइ देलकैए। लेकिन आइ ओकरा बाल बच्चाके ओकरा पोताके कोइ मदद करै लए भी तैयार नहि छै।
अच्छा, थोड़ा थोड़ा हम आपके व्यक्तिगत इस बारे में जानेंगे कि आपने कहाँ तक पढ़ाई की है?
जी, हम इंटर किए हुए हैं मात्र, अपने madhepura से या मुरहो से madhepura तक।
कहाँ से पढ़ाई की? कहाँ से किया था पढ़ाई? अच्छा, यहीं आपने पढ़ाई की।
हाँ बस।
बड़े भाई भी इधर ही पढ़ाई किए?
हाँ हाँ, बड़े भाई भी गाँव से पढ़ाई किए madhepura तक।
कितने बाल बच्चे हैं आपके?
हमको चार लड़का है, दो बच्चिया है। बड़े भाई साहब को बाल बच्चा नहीं है, है ना।
अच्छा, तो क्या करते हैं आपके बच्चे सब?
बाल बच्चा सब पढ़ाई लिखाई करता है, कुछ बाल बच्चा बाहर उहार जाता है, अपना कमा उमा के लाता है, है ना।
हम्म। हम्म।
अभी बेरोजगारी है तो गांव में बैठ के क्या करेंगे। आ मेरे पास तो पैसा नहीं है जो अभी पाँच लाख दस लाख टका दे के सर्विस में मेरा बच्चा जाएगा। अभी उसी कारण हम लोग आरक्षण के तहत हम लोग परेशान है। Nitish Kumar जो है, अभी Nitish Kumar जो है बाईस जातियों को महादलित बना दिया।
हम्म।
पहले हम लोग सात जाति थे, लेकिन आज हम लोगों को आरक्षण को बर्बाद कर दिया Nitish Kumar ने, है ना। तो आज हम लोग भटक रहे हैं, जो हमारे घर में बाल बच्चा बी ए एम ए करके वैसे भटक रहा है, तो हम लोगों को पैसा नहीं है।
उस समय जब आपके दादाजी जो थे सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे, उस समय चुन करके आए थे वो। अ, अभी जो राजनीतिक परिवेश जो है Nitish Kumar हों, lalu yadav हों, जेडीयू, आरजेडी, इन सभी के तरफ से क्या कभी आपको टिकट की प्रस्ताव दिया गया या चुनाव लड़ने के लिए आप?
जी नहीं, अभी तक उधर से कुछ नहीं मिला, जबकि हमने sharad yadav को भी हमने मदद किए जाके दिल्ली में भी टिकट के लिए हम पंद्रह बीस रोज रहे तुगलक रोड में उसका निवास पर, लेकिन हमको टिकट नहीं दिया, समझे ना, ना Nitish Kumar दिया। मात्र हम लोगों को कंधे पर हाथ दे के काम करवा लेते थे, लेकिन टिकट के समय आते थे तो पैसे वाले को टिकट दे के टिकट दे देते थे, लेकिन हम लोगों को बार बार बैक करते रहे, अभी भी बैक हैं हम लोग। तो इसीलिए हम अपना सिद्धांत पर है, है ना। अब आगे में चुनाव है, आगे में चुनाव है तो हम लोग अब उतना हम लोग रिस्पॉन्स नहीं लेंगे, जाएंगे सात तारीख को वोट डाल देंगे, फिर हम लोग चले आएंगे।
हम्म। तो ये मुसहर समाज जो बाकी ये 2000 मुसहर समाज है यहाँ पर, चार पाँच सौ घर बता रहे हैं कि है, तो ये लोग आपको कैसे देखते हैं, नेता के रूप में मानते हैं आपको?
देखिए, सवाल है नेता के रूप में तो मानवे करते हैं, लेकिन अब तो वैसा नहीं न है, जो मदद भी कीजिएगा तो वो भी विरोध करना शुरू कर देते हैं, तो अब वो चीज़ नहीं है पहले वाला, समझा ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए अभी उतना हम लोग इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, सबको बोल दिए कि जहाँ जहाँ आप लोगों को वोट देना है आप लोग वोट दीजिएगा, क्योंकि अब वैसा रीति रिवाज नहीं है जो लोग आता है कि जे सर वोट दीजिए हमको, अब वैसा रेशियो नहीं है।
हम्म।
लेकिन हमारे ऋषिदेव जो है वोट गिराएगा, जिसमें गिराएगा वह गिराएगा, लेकिन कोई वंचित नहीं रहेगा, है ना।
हम्म। तो बाकी जो मुसहर समाज है यहाँ पर बाकी लोगों को फैसिलिटीज मिल रही हैं, केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, नल जल योजना है, आवास योजना है। आपका ये जो घर मुझे दिख रहा है इसमें कभी आपने वो आ,
देखिए, हम सरकार से भी निवेदन करते हैं कि जब अपना घर बनाते हैं दस लाख, हाँ, जब सरकार अपना घर बनाता है दस लाख पाँच लाख में, तो मुसहर का घर कैसे बनेगा डेढ़ लाख में।
पक्का मकान बनाने की कोशिश नहीं किया? हम्म।
इसलिए हम सरकार से बार बार हम निवेदन करते हैं कि कम से कम इंदिरा आवास को आपने तीन लाख कर दीजिए कि छत और नीचा से ऊपर छत हो जाएगा तो वो अपना किसी तरह अपना गुजर बसर करेगा, लेकिन डेढ़ लाख में वह छत पिटाई नहीं होता है, क्योंकि सब चीज़ महंगा हो गया, ईटा भी दस हज़ार के हज़ार हो गया है, तो इसलिए वह नीचे तक रह जाता है, लेकिन ऊपर में वैसे टीन का घर रहता है, नीचा में दीवार रहता है।
तो पप्पू पप्पू यादव से आप जुड़े हुए हैं, पप्पू यादव की पार्टी से जुड़े थे, तो पप्पू यादव तो अभी कांग्रेस में शामिल हो गए।
अभी कांग्रेस को क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन हम तो अभी जाप जिला अध्यक्ष महादलित प्रकोष्ठ madhepura से हैं, अभी हम लोगों को क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन चार के बाद जो है तब क्लियर हो जाएगा।
चार क्या क्लियर होने वाला है?
क्लियर हो जाएगा कि कांग्रेस में जाएगा कि पप्पू यादव अब अलग पार्टी में रहेगा, वह स्पष्ट हो जाएगा।
तो अभी भी पार्टी बरकरार रहेगा, पार्टी वजूद में रहेगा?
अभी तो पार्टी हम लोगों को वह जुदे है, लेकिन वैसे विलय हुआ है, लेकिन विलय का मतलब होता है कि विलय हो जाता है तो सदस्यता ग्रहण कर लेता है, लेकिन सदस्यता भी ग्रहण नहीं किए, इसलिए अभी उसका कोई विलय का मतलब नहीं है।
मतलब अभी भी आप मान रहे हैं कि विलय नहीं हुआ है पार्टी, वापस हो सकता है पार्टी।
हाँ, विलय नहीं हुआ है, इसलिए हम एकदम आप वापस हो सकता है। हम्म।
और अभी अगर Nitish Kumar हो, lalu yadav हो, जो मंडल जी का यहाँ धरती रहा है, बीपी मंडल का आवास रहा है, उनकी धरती है, इतने बड़े नाम हैं, पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिलाया, उनका बहुत बड़ा योगदान रहा। तो क्या लगता है आपको कि Nitish Kumar, lalu yadav, sharad yadav, इन लोगों ने सिर्फ बीपी मंडल का इस्तेमाल किया, आपके दादाजी का नाम का इस्तेमाल किया है?
हाँ, वही सब करके अपना जो है ना कुर्सी को बचा के रखा है। लेकिन अब जिसमें अभी हम लोग पप्पू यादव के साथ है, पप्पू यादव चार क्लियर हो जाता है तो सीधा अगर कांग्रेस में जाएगा तो पप्पू यादव तब बिहार का राजनीतिक पप्पू यादव के हाथ में चला आएगा, सीधा कांग्रेस में ज्वाइन करेगा और अगले भविष्य के लिए पप्पू यादव चीफ मिनिस्टर तो बनबे करेगा पप्पू यादव।
तो यही डर है कहीं ना कहीं राजद की तरफ से lalu yadav को कि यहाँ यादवों का एक अलग नेता उभर करके निकल करके सामने आ जाएगा।
नहीं नहीं, वो पप्पू यादव राजद में कभी नहीं जा सकता है वो।
नहीं, मतलब राजद में यही कारण है कि उनको बढ़ावा नहीं दिया जा रहा है राजद।
हाँ, राजद तो पप्पू यादव को शुरू से अंत तक बैके किया है। जिस समय भी lalu yadav चीफ मिनिस्टर बने थे उस समय भी एमपी थे पप्पू यादव, तो जेल में भी सड़ा के lalu yadav रख दिए। फिर बीमा भारती को जब वहाँ से पप्पू यादव को कांग्रेस ने टिकट देने का ऐलान किया तो ये ने बीमा भारती को पैसा पर टिकट दे दिया। फिर पप्पू यादव के साथ जो है तेजस्वी अनाप शनाप बयान देना शुरू कर दिया। इसलिए वहाँ पप्पू यादव को पूर्णिया में बारहों बरन ने बेटा के रूप में पुकारा और जो उनके साथी था भाई के रूप में पुकारा। बारहों बरन ने पप्पू यादव को बहुत बढ़िया से मदद किया और दो लाख मत से पप्पू यादव जीतेंगे।
इस बार
इस बार दो लाख वोट से जीतेंगे, एकदम निर्दलीय में जीत जाएंगे।
निर्दलीय में भी जीत जाएंगे,
दल फल वहाँ काम नहीं करेंगे पप्पू यादव के सामने।
तो अच्छा ठीक है, अभी यहाँ पर जैसे मुसहर समाज के लोग हैं तो आपने एकजुट करने की कोशिश करें, क्योंकि वोट एक बहुत बड़ी ताकत होती है। मुसहर समाज के लोग अगर आपके साथ रहेंगे तो किसी भी पार्टी के दल के लोग आपको तरजीह देंगे।
यहाँ जो है ना सर, यहाँ madhepura लोकसभा में उतना इंटरेस्ट वोटर नहीं है, ना उम्मीदवार दोनों खत्म लाल है, लेकिन वोट तो करेंगे समझे ना, लेकिन उम्मीदवार दो में कोई सक्रिय नहीं है जो वोटर को आया है कहने के लिए। इसलिए वोटर अपना जगह पर है, जिसको वोट डालेंगे दो उम्मीदवार में।
ला, lalu yadav के कहा जाता है कि पिछड़ों को बढ़ाया उन्होंने, एक आवाज़ दी, मुसहर समाज के से आप आते हैं, आपको कैसा लगता है कि क्या उन्होंने सही काम किया है, कितना काम किया है?
नहीं सर, ये ये सुनिए, ये तो गलत बात है आवाज़ देने का। Kiray Mushar जब सांसद बने उन्नीस सौ बावन में, तो समझिए तो किराए मुसहर का ना देन है। आज वह चुनाव में आया तो चुनाव में आया तो क्या उसका देन हो गया, या कोई खास बात देन नहीं है। देन होता है कि जब आरक्षण के मतलब होता है कि lalu yadav जब चीफ मिनिस्टर हुआ तो बारहों वर्ण के जब आरक्षण के तहत मदद करता है या कोई भी सर्विस में, तब ना वो कहता है नहीं भाई हमने सब सर्विस में सब वर्ण को हमने मदद किया। जब एको परसेंट नाम नहीं आता है तो तब कौन चीज़ में मदद किया वो?
मतलब लग रहा है आपके नाम, दादाजी के नाम का इस्तेमाल किया है, बाकी जो बड़े समाजवाद के नेता रहे हैं उनके नामों का इन लोगों ने इस्तेमाल।
बस बस ये चीज़ को इस्तेमाल किया। और इसके बाद सर आप देख लीजिए कि आज जिस जगह आए हैं रास्ता भी नहीं है, वहाँ सड़क से लेके यहाँ तक रास्ता नहीं, हम अपने ज़मीन होके यहाँ तक रास्ता दिए हैं।
हम्म, हम्म,
न Nitish Kumar का दिया हुआ है, न lalu yadav का दिया हुआ है, न sharad yadav का दिया हुआ है।
हम्म, चलिए, तो ये थे Bhagalpur के उस समय के पहले मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उनके पोते हैं Kiray Mushar के, और ये उनका मकान है। आप देख रहे हैं कि किस तरह से इधर ये घर है। अंदर आप जब देखेंगे तो ये प्रॉपर फूस का मकान है और इसी में पंखा लगा हुआ है और इसी में वो रह रहे हैं। इधर प्रॉपर आप जब देखेंगे तो पूरा ये उस साइड भी आप एक मकान आपको दिख रहा होगा। तो ये प्रॉपर तरीके से फ़िलहाल बनाया गया है और ये गांव मुसहर बहुल है यादवों के बाद, और इसी गांव में से वो आते थे। और हमने भी यहाँ पर दौरा किया तो सोचा कि इनसे बात करते हैं, इनकी क्या राय है, इनकी क्या ओपिनियन है, अपने इस समय राजनीतिक चर्चा को लेकर के क्या सोचते हैं, राजनीति में कितना योगदान दे रहे हैं।